बेलतरोड़ी रोड पर सोमवार को भीषण हादसा हो गया। स्टेयरिंग लॉक होने से स्कूल वैन पानी से भरे गड्ढे में जा गिरी। हादसे में दो मासूम विद्यार्थी घायल हो गए। बेलतरोड़ी थाने में आरोपी चालक के खिलाफ प्रकरण दर्ज किया गया है।
सोमवार की सुबह स्कूल वैन का चालक प्रकाश यशामाल मोतीकर पोद्दार इंटरनेशनल स्कूल के विद्यार्थियों को स्कूल ले जा रहा था। वैन में लगभग 16 विद्यार्थी सवार थे। बेसा बेलतरोड़ी रोड पर चलती वैन का स्टीयरिंग अचानक लॉक हो गया। इससे चालक हड़बड़ा गया। हालांकि उसने वैन की गति कम कर उसे नियंत्रित करने का प्रयास किया। इसके बावजूद वैन सड़क किनारे पानी से भरे गड्ढे में जा गिरी। इससे मासूम विद्यार्थी एक दूसरे के नीचे दब गए। चीख पुकार सुनकर बस्ती के नागरिक मदद के लिए दौड़े। उन्होंने विद्यार्थियों को सकुशल बाहर निकाला। इसमें से दो विद्यार्थी कक्षा आठवीं की लावण्या अजय पोखरे उम्र तेरह साल और कक्षा नौवीं का देवांश मिणिकलाल लांजेवार उम्र चौदह साल घायल हो गए। गड्ढे का पानी उनके मुंह नाक में चला गया था। उन्हें सांस लेने में तकलीफ हो रही थी। अन्य विद्यार्थियों को भी मामूली चोटें आई है, लेकिन सभी सुरक्षित है। देवांश और लावण्या को निजी अस्पताल में भर्ती किया गया है। हादसे की जानकारी मिलते ही परिजन और स्कूल प्रबंधन के लोग मौके पर पहुंचे। क्रेन की मदद से वैन को निकाला गया। निरीक्षक चंद्रकांत यादव ने आरोपी चालक प्रकाश के खिलाफ प्रकरण दर्ज कर उसे गिरफ्तार किया, पर बाद में जमानत पर छोड़ दिया गया। परिवहन विभाग के अनुसार वैन में करीब 12 विद्यार्थियों के सवार होने की क्षमता है। बावजूद इसके पैसे कमाने के लालच में 16 विद्यार्थियों को वैन में बिठाया गया था। अमूमन हर स्कूली ऑटो रिक्शा और वैन का यही हाल है। गंभीर बात होने के बावजूद कभी भी पुलिस के यातायात विभाग और परिवहन विभाग ने इस ओर गंभीरता से ध्यान नहीं दिया। Bureau report, KESARI UJALA NEWS, Nagpur.